विचारों की खेती सबसे बड़ी सेवा है गुरुदेव का अपने अंग अव्यवों से पत्रसने मित्रों, दान देने को बड़ा महत्वपूर्ण बताया गया है दान एक ऐसा कार्य है जिसके जरीए हम धर्म का ठीक से पालन कर पाते हैं यदपी दान कई प्रकार के होते हैं पर सबसे उप्युक्त अगर कुछ है तो वह है ज्यान दान जो व्यक्ति को अज्यान रूपी अंदकार से ज्यान रूपी प्रकाश कियो ले जाता है गुरुदेव ने अपने प्रतिक बच्चे को बस एक ही बात कही कि बेटा मेरे विचारों को तुम जन जन तक पहुचा दो, स्वयम समझो और औरों को समझाओ या पुजयवर की विचारों की ही क्रांति है जो परिजनों से देश-विदेश में उत्थान भरे कार्य करा रही है आईए, बढ़ते हैं आज के इस पत्र की ओर गुरुदेव का अपने अंग अव्यव से पत्र सने दिनांग 7 सतंबर 1962, हमारे आत्म स्वरुप आपका पत्र मिला कुशल समाचार पढ़कर प्रसनिता हुई, तेज सिंग जी द्वारा बनाए ग्राहकों की लिस्ट मिली इन सब के लिए सतंबर अंक से पत्र का चालुक करा रहे हैं श्रीलाल तितरा का पूरा नाम, पता तथा कब कित्ते ग्राहकों का मनी ओर्डर भीजा गया था इसका कुछ विवरन लिख दें तो रेजिस्टर ढूनने में सुविधा रहेगी उत्तर आते ही तलाश करा के जिने अंक नहीं पहुँचे हैं उन्हें भिजवा देंगे जिन सेक्डों खेतों में आप गुलाब जैसे सुगंतित विचारों के पौदे लगा रहे हैं वे जब फूलेंगे तो इनकी महक से सारा वाता वरन महक उठेगा विचारों की खेती सबसे बड़ी सेवा है अखन जोती का बीज अनेकों पाठकों के हृदय में बोते चलने का आपका कार्य साधारन दिखते हुए भी अत्यधिक महत्वपूर्ण है पडोस की जमीन की सफाई, डोर बंदी तता लेबिल ठीक हो चुका है अब खाट डाल कर पौधे लगाने का काम बाकी है सुरक्षा के लिए इसकी बाउंडरी आधी भी बनाने पड़ेगी इस सिलसिले में उधर से कुछ सईयोग की संभाव नहो तो ध्यान रखें माता जी आप सब को सने लिखाती है श्रीराम शर्मा दोस्तों, जैसा कि पूझे गुरुदेव ने पत्र में कहा कि विचारों की खेती सबसे बड़ी सेवा है हम सब भी गुरुदेव के दिये विचारों को जन जन तक पहुँचाएं साथ ही अपने जीवन में अपनाएं तथा जिससे भी मिलें उसे गुरुदेव के सद विचार रूपी ज्यान से उत्तान की और ले जाकर उसके जीवन को महकाएं धन्यवाद अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें और हमारी योट्यूब चैनल रिशिशिंतन को सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलती रहे धन्यवाद